हालो गाइस आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं कोल्ट ओयस के 6.2 ओफिशल इंडोई 10 रोम के बारे में जिसका अपडेट आया है और यहां पर रेड्मी नौट 4 के लिए है और यहां पर बताने वाला हूं क्या कुछ हमें यहां पर देखने की सब्डेट में मिलता और जो पहले एक वीडियो अल्रेड़ी प्रीविएस वीडियो एक कल जो बनाया था उससे बैटर आपको पप्जी प्रफॉंसी में मिलती हो और क्या कुछ है ओभी मैं आपको यहां पर बताऊंगो तो पूरी वीडियो जरूर देखना और अगर आप नहीं आए है तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिए और साथ-साथ बैल आइगन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को अल्ट पर कर ले ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अप्लोड करूँ आप सबको नोडिफिकेशन मिल जा और साथ-साथ हमारे टेलीग्राम ग्रूप पर भी जोइन हो बाकि Android 10 में देखने को मिल जाता हूं और पांच जुलाई 2020 की लेटेस सेक्यूर्टी पैश मिल जाते हैं और बात करते हैं यहां पर यहां पर काफी जारे टोगल्स मिल जाते हैं जैसा कि आप यहां पर देख सकते हूं काफी जारे टोगल से हमें मिलने वाले कोको सेटेंग्स मिल जाती है बाकि यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर एडवांस अनिवल कर सकते हो power menu की setting में जा करके यहां पर थोड़ा से ब्राइट वह ज्यादा हो रहा है बाकि कॉल की बात करें तो वोल्टी हमारी यहां पर बिल्कुल है से काम करें को रिकोर्डिंग में मिल जाता है वीडियो कॉलिंग के अगर हम बात करें तो बीडियो कॉलिंग फिलाल सही से यहां पर कैमरे की बात करें देखने को मिल जाता है लेकिन यहां पर कुछ ओफिंसे काम करें और बहुत फिर हो परिचने को मिल जाता है और यहां पर काफी सारे आपको features मिल जाते हैं Dolby जैसे कि हमें इसमें एड किया गया है तो Dolby बस आपको earphone लगाना है आप यहाँ पर यूज कर पाओगे Dolby और यहाँ पर FM भी मिल जाता है और साथ सब है बाद कशें लिएंड गृूट बाद करें सारां जो करिया बिलकुल रसी किसे बिल्कुल है कि करें तो सारे बेंकिंट कर Luther के सारे इयम् 나 रूर्ट के आर्द स Meat लृत Grid कॉ CI Earlier यहां पर यहां पर आइकन को मिल जाता है इस तरीके जो है आप ऐसे यूज कर पाऊगे जो कि हमें स्टेटेस बार में देखने को मिलने वाला है आपका जो कि यहां पर दिखा तो जीरो भी आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर यहां पर आप कर सकते हो बाकि अचन लगा सकते हो बाकि नविगेशन वार आप यहां से इनेबल डिशेबल कर सकते हो जो कि अल्रेडी इनेबल है यहां पर आपको पिक्सल एनिमेशन भी देखने को मिल जाता है नविगेशन वार में जो कि बिल्कुल ऐसे दरीके से काफी स्मूध भी यहां पर काम कर रहा है तिसका भी आप यहां पर यूज कर पाएंगे यहां पर इनेबल करना पड़ेगा आपके नविगेशन वार के अंदर से यहां पर इसको इनेबल कर देना उसके बाद आवा आपको वहां पर चलोगे अपने जेस्टर में तो जेस्टर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर हम आते हैं तो यहां पर सिस्टम वारा इनेवल हो चुका और यहां पर जेस्चर नविगेशन जो है आप यूज कर पाऊगे इसकी सेंसिविटी भी आपको मिल जाती और यहां पर जेस्टर जो है काफी स्मूध यहां पर काम करते बीना किसी प्रोब्लम कि आप जेस्चर भी बिल्कु लेसे दरीके से फुल ज स्क्रिन सॉटकाट का आपको यहां पर प्री प्री अपको देखने को मिल जाता है एंड यहां पर ऑफैन पर जो कि उमल जाता है तो यहां पर यूज कर पाऊगे इसका भी जो की वर्पिंग बिल्कुल अच्छी तरीके से और नीचे आमने नौर्मली लॉक स्क्रें के सिट जाती है जो कि आप यहां पर देख पाऊगे बाग की लॉक्स्क्रीन यॉई के अंदर क्लॉक स्टाइल एंड डेट स्टाइल कुछ यहां पर थोड़े बूत एड़ किये गे इस अपडेट में बागी यहां पर सिस्टम के अंदर चलते हैं तरह नोटिफिकेशन जो कि के अंदर आपको सारी इसकी थीम मिल जाता है को यहां पर मिल जाएगी बाकर यहां पर एड किया गया है यहां पर देखने को मिल जाएगा जैसे कि आप को कर दिया विए नीवल करने के बाद यह जो है ऐहां पर देखने को मिल जाएगा यहांड रस्ता पर स्डयाल ऐसी त्यार ऑगर यहांड़ देखने कर सकते हो बाकि mi तेमिंग मोड आपको यहां पे देखने पर मिल जाता है यही देखने मिल जाता है यही नॉर्मल्लिड यहां पेन मिल जाती है sats 2920 अभी रप्फ together toania नॉर्मली जो की आपको काफी इससे बैटरी देखने को मिलने वाली है और बात करते हैं यहां पर डिस्प्ले सेटिंग्स की यहां पर हमारा नाइट लाइट हो गया ओटो ब्राइटनेस हो गया बिल्गल इस तरह की से काम कर रहा है लॉक्स्क्रीन डिस्प्ले के अंदर यहा लोगभी फिलाल देखने को नहीं मिलता है तो फिंगर्प्रिंट के अंदर हमारा तरी कुछ से मिल जाता है और बात करें बूब प्रिंग हमारा बिल्कुल ऐसे दरे किसे काम कर रहा है जैसे कि Android 10 में वें टैप बला इसू है वह देखने को मिलता है बाके फिंगर प्रिंग हमारा काम कर रहा है बाकि यहां पर स्क्रीन लॉक सटेंग्स के अगर हम बात करें यह कुछ सटेंग्स मिल जाती है निस स्माट लो टॉर्स के लिए मिल जाता है डिजपले कलर कव लिए मिल जाता है बाकि यहां पे स्टेक्टर अप्रोफा स्क्राइन सब्सक्राइब कर सकते हैं इंच्रा कुछ आपको मिल लेगा पर चलते हैं इस सिस्टम के अदर आप कोल्ट वैस का अपडेटर मिल जाता है जिसमें आप अपडेट्स देख सकते हो इसकी चेकर से डाउनलोड भी कर सकते हो और एंटुडू में चमा स्कूर की बात करें तो 98,662 हम यहां पर देखने को मिलने वाला है और पब जी के अगर हम बात करें तो पब जी का ग्राफिक त जैसे वेटर आपको यहां पर देखने यहां प्रोब्लम है कि हलका हीट होता है उतना ज्यादा भी हीट नहीं हूता है लेकिन नॉर्मल हीट जो है हलका होता है उससे और बाकि यहां पर पॉफोमेंस तो PUBG की पॉफोमेंस आपको वेटर मिली रही है जो कि new kernel यहां पर यूज किया जा रहा है सभी रोम पर तो सभी रोम से मुझे लगता है टेटेश रिस्पोंस भी काफी अच्छा है तो नौट फॉर में अभी भी पॉफोमेंस के मामले में कम नहीं है आपको यहां पर प्प्यास अगर आप देख सकतो फाइट के टाइम पर यहां पर उतनी नहीं होती 3041 आप देख सकतो 32, 39 इस तरीके से हमें यहाँ पर performance देखने को मिल रहे है जो की काफी जबरजस्त है यहाँ पे तो Colt OS में आपको पहले की ROM से better यहाँ पर PUBG performance मिलती है और भी काफी सारे जो की ROMS आरे जिन्में 4.9 यहाँ पर जो की यूज किया जाता सभी ROMS का मैं यहाँ पर बनाऊंगा सभी ROMS का टेस्ट करूंगा जो बेटर रहे हैं उसका एक का फिर पर कर ले ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अप्लोड करूँ आप सबको नोडिफिकीशन मिल जाओ और आगे भी इसी तरह की वीडियो आप सब के लिए लाता रहूँगा तो आज की वीडियों पस इतना ही थैंक्स फो वाचिंग